राधे राधे दोस्तों, Housie Things में आपका स्वागत है। आज हम आपको राधा रानी की पोशाक बनाना बताएंगे। उसके लिए हमने ये दो कलर की ऊन और दस नंबर सिलाई ली है। ठीक है, हमारे पास ये राधा रानी है, हमें इनका नंबर नहीं पता है कि ये कितने नंबर की हैं, तो हम इनकी लंबाई देखते हैं। लंबाई है साढ़े चार इंच, तो हम इनका लहंगा बनाएंगे तीन इंच का। उसके लिए हम ये दो सलाइयों को एक साथ ऐसे लेंगे, इसमें फंदे डालेंगे, क्योंकि फंदे हमें लूज डालने हैं, इसलिए दो फंदों में हम एक साथ फंदे डालेंगे, बाद में एक सिलाई हटा देंगे। इसमें हम रेड कलर की ऊन से पचास फंदे डालेंगे और दो फंदे हम एक्स्ट्रा डालेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें। ऐसे ही हम इसमें बावन फंदे डालेंगे। हमें इसमें दस के मल्टीपल फंदे डालने हैं। इसमें हमने बावन फंदे डाल लिए हैं। अब एक सिलाई हम हटा देंगे ऐसे, जिससे ये फंदे लूज हो जाएं। अब पहली सिलाई हम इसमें सीधी बनाएंगे और दूसरी सिलाई उल्टी बनाएंगे। पहली सिलाई ऐसे ही पूरी सीधी बनाएंगे। पहली सिलाई हमने पूरी सीधी बना ली है। अब दूसरी सिलाई हम पूरी उल्टी बुनेंगे। ऐसे ही हम दूसरी सिलाई पूरी कंप्लीट करेंगे। दूसरी सिलाई हमने पूरी उल्टी बना ली है। अब हम इसके सीधे साइड हैं तो यहाँ से हम क्रीम कलर की ऊन लगाएंगे। दो फंदे हम पहले रेड सीधे ऐसे ही उतारेंगे। अब लगाएंगे हम इसमें क्रीम कलर की ऊन और पूरा सीधा बुनेंगे। आठ फंदे हम क्रीम कलर की ऊन से बुनेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। आठ फंदे हमने क्रीम कलर की ऊन से बुने और दो फंदे हम ऐसे उतार लेंगे। फिर आठ फंदे फिर हम क्रीम कलर की ऊन से बुनेंगे। आठ फंदे क्रीम कलर की ऊन से बुने और दो फंदे ये रेड वाले हमने उतार लिए। ऐसे ही हमें पूरी सिलाई कंप्लीट करनी है। ये सीधी सिलाई हमने कंप्लीट कर ली है। लास्ट के दो फंदे ये रेड बचे हैं तो इसी में रहेंगे। और अब हम इसे उल्टे तरफ़ से बुनेंगे। उल्टे तरफ़ से भी ऐसे ही बुनना है। उल्टे तरफ़ से ये जो क्रीम कलर के फंदे हैं उन्हें हम उल्टा बुनेंगे और जो रेड कलर के जो फंदे उतारे हैं उन्हें हम वैसे ही उतारेंगे जैसे आगे से उतारा था। रेड कलर के फंदों को हम ऐसे ही उतार लेंगे। उल्टी सिलाई हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। ऐसे ही हमें इसमें दस सिलाई बनानी है। दूसरी सिलाई अभी हम बना रहे हैं, अभी आठ सिलाई और बनाएँगे। इसमें हमने दस सिलाइयाँ बना ली हैं, पांच सीधे तरफ से पांच उल्टे तरफ से, टोटल दस सिलाइयाँ हैं। अब हम ग्यारहवीं सिलाई में इन सभी फंदों को बुन लेंगे। जितने भी फंदे हमने अभी उतारे थे उन्हें सबको एक साथ मतलब सीधा सीधा बुन लेंगे। ऐसे पूरी सिलाई हम सीधी बनाएंगे और सभी फंदों को ऐसे बुनेंगे। अभी जो भी फंदे हमने उतारे थे उन्हें भी बुन लेंगे। ये फंदे हमने उतारे थे इन्हें अभी हम ऐसे सीधा बुन लेंगे। ऐसे ही हम पूरी सिलाई कंप्लीट करेंगे। सीधे तरफ से हमने पूरी सिलाई सीधी बुन ली है। ये जो फंदे पहले हमने उतारे थे उन्हें भी बुन लिया है। अब उल्टे तरफ से हम पूरी सिलाई उल्टी बनाएंगे। हमने उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बना ली है। अब हम इसमें चार सिलाई बनाएंगे, चार आठ सिलाई बनाएंगे, चार उल्टी और चार सीधी। ऐसे हम ऐसे सीधा सीधा बुनेंगे।
सीधे तरफ़ से सीधा और उल्टे तरफ़ से उल्टा। टोटल इसमें हमें आठ सिलाइयाँ बनानी हैं, चार आगे से और चार पीछे से। बना के अभी हम दिखाते हैं। इसमें हमने आठ सिलाइयाँ बना ली हैं। अब हम इसके फंदे घटाएँगे। दो फंदों को हम एक साथ बुनेंगे। ऐसे छह फंदों के तीन फंदे हो गए हैं। ऐसे ही हम सभी फंदों को आधा कर देंगे। ये पचास फंदे डाले थे, पच्चीस रह जाएँगे। ऐसे ही हमें सभी फंदों को घटाना है। कि फंदे हमने घटा दिए हैं। अब उल्टे तरफ़ से पूरी सिलाई हम उल्टी बनाएँगे। अब इसमें हम चार सिलाई और बनाएँगे, दो उल्टे तरफ़ से और दो सीधे तरफ़ से। हमने इतना बना लिया है। इसकी लंबाई तीन इंच है। हमें अभी आधा इंच और बनाना है। अभी हम इसके फंदे घटाएँगे। ऐसे दो फंदों को हम एक साथ बुनेंगे। ऐसे ही हम पूरी सिलाई कंप्लीट करेंगे। इसके फंदे हमने घटा दिए हैं। अब उल्टी तरफ़ से पूरी सिलाई उल्टी बुनेंगे और सीधे तरफ़ से सीधी। इसकी लंबाई हमने साढ़े, सॉरी, चार इंच रखी है। अब हम इसके फंदे घटाएँगे। दो फंदों को बुनेंगे, फिर फिर ये जो फंदा आएगा उसे भी इसी के साथ बुनेंगे। ऐसे ही हम इन सभी फंदों को घटा देंगे।
इसके हमने फंदे घटा दिए हैं। अब इसी से हम इसका नेफा बनाएंगे। इसे हम ऐसे ऐसे रख के इस पे हम ऐसे सिलाई लगा देंगे, जिससे इसमें हम डोरी डाल डाल सकें। इसे हमने देखो इतना सिल लिया है। अब हम इसे ऐसे उल्टा करके इधर भी सिलाई लगा देंगे, इधर तक, यहाँ से। जैसे हम स्वेटर सिलते हैं वैसे हम इसे भी सिल देंगे। इसमें हमने पहले से डोरी बना के रखी है, अब इसमें डालेंगे। ये लहंगा हमने बना लिया है। अब हम चोली बनाएंगे। चोली के लिए हम रेड कलर की ऊन से दस फंदे डालेंगे। दस फंदे हमने डाल लिए हैं। अब इस पर दो सिलाई उल्टी बनाएंगे। ऐसे ही हम पूरी सिलाई उल्टी बनाएंगे। दूसरी सिलाई भी हम उल्टी बनाएंगे। चार सिलाई इसमें हम सीधी सीधी बनाएंगे, सीधे तरफ से सीधी और उल्टे तरफ से उल्टी।
अब ये सिलाई हम पूरी उल्टी बनाएंगे। ये सिलाई पूरी सीधी बनाएंगे। उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बनाएंगे। ये दस फंदे हैं तो पहले हम पांच फंदे अलग करेंगे। एक, दो, तीन, चार और पाँच। फिर यहीं से हम वापस आएंगे, एक फंदा घटा देंगे। एक फंदा घटाया, अभी चार फंदे बुनेंगे। चार। फिर हम ऐसे फिर से पलटेंगे, सीधे साइड आए। अभी हम एक ही साइड का बुन रहे हैं। पूरी सिलाई हम सीधी बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार। और यहीं से वापस होंगे, फिर एक फंदा घटा देंगे। अब तीन फंदे बुनेंगे। सीधे तरफ से फिर हम ये तीन फंदे बुनेंगे। एक, दो, तीन। अभी तीन फंदे हम फिर से बुनेंगे। अभी हम फंदा नहीं घटाएंगे। सीधे तरफ से फिर से सीधा बुनेंगे। सीधे तरफ से फिर सीधा। इसे हमने इतना बना लिया है। अब हम इस साइड बनाएंगे। ये फंदे हम घटा देंगे।
एक साइड का ये बन गया है, ये फंदे हमने घटा दिए हैं। इस साइड भी हम ऐसे ही बनाएँगे। ये चार फंदे हम ऐसे ही सीधे बुनेंगे। पाँच फंदे हमने सीधे बुने। अब उल्टे तरफ़ से हम इसे उल्टा बुनेंगे। एक, दो, तीन, ये तीन फंदे हमने बुने हैं। ये फंदे भी हम बुनेंगे, इन्हें हम घटाएँगे नहीं। तीन और एक ये चार, एक दो तीन चार पाँच फंदे बुन लिए हैं। अब हम इसके सीधे साइड हैं तो यहाँ से हम दो फंदे का एक फंदा करेंगे ऐसे, और ये तीन फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन। उल्टी सिलाई हम पूरी उल्टी बुनेंगे। एक, दो, तीन और चार। अब हम इसके सीधे साइड हैं तो फिर से फंदा घटाएँगे। दो फंदों को हम ऐसे एक साथ बुनेंगे और ये दो फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो। अब हम इन तीन फंदों को बुनेंगे उल्टी तरफ़ से उल्टा और सीधे तरफ़ से सीधा। इसे हम इतना ही बुनेंगे जितना हमने इसे बुना है। सीधे तरफ़ से सीधा और उल्टे तरफ़ से उल्टा, यानी तीन तीन फंदों को बुनना है।
मौसम थोड़ा अच्छा नहीं आज।
ये तीन फंदे भी हम घटा देंगे। ये चोली बन गई है, इसमें हम पीछे एक मोती लगाएँगे ऐसे, जो बटन का काम करेगा। ऐसे पहना के हम पीछे से इसे ऐसे कर देंगे, जिससे ये ऐसे आ जाए और इसे हम ऐसे पीछे बाँध देंगे। अभी हम आपको पहना के बताएँगे। अब हम ये चोली बन गई है, लहंगा बन गया है। अब हम इनकी चुन्नी बनाएँगे। चुन्नी बनाने के लिए हम इसमें रेड कलर की ऊन से पचास फंदे डालेंगे। इसमें हमने पचास फंदे डाल लिए हैं तो पहली सिलाई हम पूरी उल्टी बनाएँगे। पहली और दूसरी, दो सिलाई हमें पूरी उल्टी उल्टी बनानी है। ऐसे ही हम पूरी सिलाई कंप्लीट करेंगे। पहली सिलाई पूरी उल्टी हमने बना ली है। अब दूसरी सिलाई भी हम पूरी उल्टी बनाएँगे, लेकिन इसमें हम क्रीम कलर की ऊन लगाएँगे। ऐसे ही हम पूरी सिलाई कंप्लीट करेंगे। क्रीम कलर से हमने एक सिलाई बनाई है, ऐसे ही हम सात सिलाई और बनाएँगे। इन्हें हमें उल्टा ही उल्टा बुनना है। अभी बना के दिखाते हैं। उल्टे तरफ़ से भी उल्टा बुनना है और सीधे तरफ़ से भी उल्टा बुनना है। इसमें हमने क्रीम कलर से पाँच सिलाइयाँ बुन ली हैं। अब हम इसके उल्टे साइड हैं तो उल्टे साइड से हम रेड कलर की ऊन से एक सिलाई पूरी उल्टी बनाएँगे। ऐसे ही पूरी सिलाई हम उल्टी बनाएँगे।
उल्टी सिलाई हमने रेड कलर से पूरी पूरी उल्टी बना ली है। अब हम इसके सीधे साइड है, यहाँ से हम फंदे घटाएँगे। ऐसे दो फंदों को एक साथ बुनेंगे, फिर इस फंदे को इसमें लेंगे, फिर इसे भी बुन देंगे। ऐसे ही हम ये सभी फंदे घटाएँगे। इसके फंदे हमने घटा दिए हैं। अब हम इसे ऐसे बीच में रखेंगे और यहाँ हम फंदे उठाएँगे। सिर्फ हमें इतने में फंदे उठाने हैं। देखते हैं कितने फंदे आते हैं। में हम मार्कर की जगह ऐसे निशान लगा लेंगे। ऐसे ही हम इस साइड निशान लगाएंगे। ये दोनों साइड हमने निशान लगा लिए हैं। और सिर्फ हमें इधर फंदे उठाने हैं। रेड कलर की ऊन से फंदे उठाएंगे हम। इसमें हम इधर गांठ लगा लेंगे। हमने चौदह फंदे उठाए हैं। अब इन्हें हम इधर से उल्टा बुनेंगे ऐसे, और इधर से हम सीधे तरफ से ऐसे सीधा बुनेंगे।
इसमें हमने दस ग्यारह सिलाई बना ली है। आप चाहें तो ऐसे माप सकते हैं। इतना सिर पे आ गया है तो अब हम इसके ऐसे फंदे घटाएँगे। फंदे घटाने के लिए हम फंदे आधे आधे कर लेंगे। ऐसे सात फंदे एक सिलाई में और सात फंदे एक सिलाई में। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। धागा इस साइड है, इसलिए हमने इसको ऐसे किया है। ऐसे करके ये दो सिलाई में हमने इन्हें ऐसे ले लिया है। अब हम तीसरी सिलाई से फंदे घटाएंगे। इस फंदे को हम इस सिलाई में लेंगे और इन दो फंदों को हम ऐसे घटाएंगे। ऐसे हम दो फंदों को ऐसे घटाएंगे। अब ये एक फंदा बचा है, इसका एक फंदा लेंगे इसमें और इसे भी लेंगे हम इसमें। अब ये तीन फंदे हम एक साथ बुनेंगे। फिर से ऐसे ही करेंगे। इस सिलाई का फंदा हम इस सिलाई में लेंगे और एक फंदा ये भी लेंगे और ये तीन फंदे एक साथ बुनेंगे। ऐसे ही हम सभी फंदों को घटाएंगे तीन तीन करके। सबसे पहले हमें दो ही फंदे घटाने हैं, फिर तीन तीन करके घटाएंगे। कैप और चुन्नी दोनों बन गए हैं। अब हम इधर पोम पोम लगाएंगे। राधा रानी की ये पोशाक बन गई है। अभी हम पहना के दिखाते हैं। ये चोली है, ऐसे पहनाएंगे इसे, पीछे ऐसे बांध देंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा।
ये चुन्नी है विथ कैप। देखिए राधा रानी हमारी कितनी प्यारी लग रही हैं।